नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जीत जायसवाल। आप देख रहे हैं Target is possible. जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से Aadhaar UCL software को आप लोग कैसे डाउनलोड करेंगे, क्योंकि दोस्तों मैं कल के ही वीडियो में अपने आर्टिकल पोस्ट के माध्यम से आधार सॉफ्टवेयर का लिंक दिया था, लेकिन कई सारे ऐसे यूजर्स हैं जो इस समय उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। गूगल ड्राइव 404 की एरर शो हो रहा है, वहाँ पे ओवरलोड डाउनलोड की वजह से 24 घंटे बाद 24 घंटे बाद आप लोग Aadhaar ucl के सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर पाएंगे, ऐसा शो हो रहा है। तो इस समस्या का समाधान कैसे करेंगे, इसके संबंधित मैं इस वीडियो के माध्यम से पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देने वाला हूं। वहीं दोस्तों, अगर आप लोगों को स्टैटिक्स आईपी की समस्या के बारे में जानकारी लेनी हो तो आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं। वहीं Aadhaar ucl सेवा केंद्र खोलने के लिए वेरीफायर डॉक्यूमेंट्स डिटेल की आवश्यकता होगी, उसके संबंधित जानकारी के लिए आप लोग इस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को आ जाना होगा gadgets update Hindi dot com के ऑफिशियल वेबसाइट पे, और यहाँ पे देखेंगे मैं स्टैटिक्स आईपी और वेरीफाई डिटेल, साथ ही साथ सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करेंगे उसके संबंधित मैंने यहाँ पे लिंक दे दिया है। आप लोगों को इस लिंक पे आ जाना होगा। जैसे आप लोग इसे ओपन करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। आप लोग को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। यहाँ पे वेरीफायर के संबंधित भी आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और स्टैटिक्स आईपी के सभी संबंधित, स्टैटिक्स आईपी के भी संबंधित आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वहीं दोस्तों हार्डवेयर में क्या-क्या रिक्वायरमेंट है उसके भी संबंधित मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पूरी जानकारी दे रखी है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे आधार सॉफ्टवेयर का लिंक मैंने दिया है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने गूगल ड्राइव में इसका लिंक खुल के आ जाएगा, जहाँ से आप लोगों को डाउनलोड कर लेना होगा। लेकिन कई ऐसे C S C V L E हैं या फिर आधार ऑपरेटर सुपरवाइजर हैं, वे इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। क्या समस्या का फेस कर रहे हैं उसे आप लोग पहले यहाँ पे देखिए। ऐसी समस्या उनको सामने आ रही है 24 आवर्स की। इसका समाधान क्या है, कैसे आप लोग इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। साथ ही साथ ऐसे यूजर्स जिन्होंने अभी तक Target is possible के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में ज़रूर शेयर करें। सबसे पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पे अपने गूगल अकाउंट से साइन इन कर लीजिए। चलिए मैं यहाँ पे अपने गूगल अकाउंट से यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्या करना होगा। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे साइन इन पे क्लिक कर लेना होगा और अपने गूगल अकाउंट से लॉगिन कर लेना होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिए, मैं लॉगिन करके आगे की प्रक्रिया आपको दिखा देता हूँ और पूरी जानकारी मैं स्टेप बाय स्टेप दूंगा ताकि आप लोग इस सॉफ्टवेयर को आसानी से डाउनलोड कर सकें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपने जीमेल अकाउंट से लॉगिन कर दिया हूँ। फिर मैं आप लोगों को दोबारा अपनी वेबसाइट पे लेके आऊँगा और यहाँ पे राइट क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने की कोशिश करता हूँ। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या समस्या आ रही है। तो यहाँ पे देखेंगे ऐसे लिख के आ रहा है आप लोगों को यहाँ पे डाउनलोड एनीवेयर पर जैसे ही क्लिक करेंगे, कई ऐसे सी एस सी वी हैं जिनका, जिनको इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने में कुछ समस्या उत्पन्न रही है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे लाइव प्रोसेस दिखा रहा हूँ कि कैसे आप लोगों को इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए और जैसे ही आप लोग डाउनलोड एनीवेयर पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने लगा। क्योंकि मैं ऑलरेडी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लिया हूँ इसलिए सॉफ्टवेयर को मैं डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ। लेकिन कई ऐसे सी एस सी वी हैं जिनको ट्वेंटी फोर आवर्स की प्रॉब्लम दिखा रही थी। अगर आपको ऐसी समस्या दिखा रही है तो आप लोगों को यहाँ पे अपने जीमेल अकाउंट से लॉगिन कर देना है। अगर उसके बाद भी नहीं हो रहा है, अगर दोस्तों आप लोगों को 24 आवर्स की समस्या आ रही है तो आप लोग क्या करेंगे, इसे आप लोगों को अपने गूगल ड्राइव से ओपन कर लेना होगा और मेक कॉपी करके आप लोग उसे डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे तो यहाँ पे वैसी कोई समस्या नहीं आ रही है, लेकिन पहले आती थी, पहले आ रही थी लेकिन अब नहीं आ रही है। ये 1.2 जीबी की सॉफ्टवेयर है, आप लोगों को इसे डाउनलोड कर लेना होगा। अगर आपको ये पूरी प्रक्रिया करने के बाद भी ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं हो पा रहा है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं यहाँ पे एक सेकेंड लिंक भी जल्द ही अटैच कर दूंगा। आप लोग डायरेक्टली सेकेंड लिंक से भी इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों Aadhaar ucl को लेकर मैं सेकेंड वीडियो जल्द ही देने वाला हूँ, जहाँ पे टी पी एम 1.2 और 2.0 के संबंधित आपको जानकारी दूंगा। साथ ही साथ Aadhaar ucl software को कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे उसमें आप लोग अपना ई सी ए लॉगिन करके सेटअप करेंगे, ताकि वे पूरी प्रक्रिया करने के बाद आप अपने मशीन को कैसे रजिस्टर कराएंगे और क्या होंगे पूरे स्टेप, पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इसके बाद वाला जो वीडियो आएगा उसमें दूंगा। और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए क्या करना होता है और कैसे आप लोग एक सुपरवाइजर आईडी क्रिएट करेंगे और ऑपरेटर आईडी कैसे क्रिएट करेंगे, ये पूरी इन्फॉर्मेशन उस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाला है। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि जितना ही अधिक संख्या में इस वीडियो पे लाइक आएंगे उतना ही मुझे अंदर से प्रोत्साहन मिलेगा आप लोगों को Aadhaar ucl के संबंधित जानकारी देने के लिए। दोस्तों आप लोगों को भी पता होगा कि आधार के संबंधित चाहे वो सी एस सी से मिलता हो या फिर डायरेक्ट मिलता हो, मैं पिछले चार पाँच सालों से वीडियो बना रहा हूं और आप लोगों को एकदम सटीक और सही जानकारी देता हूं, ताकि आप लोग आधार सेवा के संबंधित जो भी कार्य करें सही तरीके से करें, ताकि आपको कोई भी समस्या फ्यूचर में उत्पन्न ना हो। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे करूंगा समाप्त। सो थैंक्स, जय हिंद, वंदे मातरम। साथ ही साथ आप लोग इसके ऑफिशियल Facebook पेज को भी ज़रूर लाइक कीजिएगा। यहाँ पे, यहाँ पे पेज दिया है, जैसे आप लोग इस पेज पे आएँ तो यहाँ पे एक लाइक बटन आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।